हलो, गुद मॉर्निंग स्टूडिन्स, जी आर्सी क्लासेस बड़ोली तरफ थी हूँ अंकीता मेता नायक, आजे फरी आपनों हार दिक स्वागत करूछू, गईकाले आपने धोरन दस विग्णान, जे मां बायोलोजी ना सेक्षन नी अंदर प्रक्रन नंबर 6, के जे मां प्रक्षन विशे, आपधा विशे आपने वाद करेली, अवे आजे आपने जोईशू, आपनों मुख्या मुद्दो, जे आपना लेसन नू टाइटल पन छे, अने तेछे जैविक क्रिया, जैविक क्रिया एटले शू, सउधी पेला तो गईकाले आपने वाद करेली, जैविक क्रिया, एटले के लाइफ प्रोसेसिस केवा मा आवे छे, तो अईया अपने एक वखत, अपना चाप्टर मा जे इनफोर्मेशन आपेली छे, एक वखत चेक करी लेए, तो अईया कहे छे, के सजीवोने रक्षन नू कार्या निरंतर थावू जोईए, आपने खबर त्यारे पन थाए छे, जिया कोई चोकस कार्या थतू न होए, धारो के आपने सूईए छे, अथवा कदाच आपने वर्ग खड मा बैठा छे, त्यारे पना रक्षन नू कार्या थतू रहे छे, तो एवे बध्धीच क्रिया आओ, के जे सामुहिक रूप मा जाड़ा में कार्या करे चे तьютरने, सुखै वाईषे, जैविक क्रिया ओ, अपना शरीर ने जाणवी राख़ माटे ह्थतू धरे क्रिया ओ, जैविक है, कही सामाने जैविक क्रियात हो छे आएक प्रश्णाचे तमारी माटे पन, जे तमारे मने कमेंट मा आंसर आपवानों छे, क्या आपना शरीर मा, एकलेगे, बदात सजीवू, इन जनरल, थती जे सामान जहेविक क्रिया होँचे, एक कई कई चे, एना विशे तमारे मने जणावानों, जे तमने जे पन आवडे, બે ત્રંં શાર કર્યાઓ એના વિશે તે વિશે તેતે એજા તોટવાની કરીયાને રોકવા હાટે જાડવનીની અવશક तो इनुद पन के छे के सजीवना शरीमा आपने उर्जा क्या थी मेड़ विए छी आपण शरीम्हें इंदर कारिय थाएएचे धारोंके अपने हलन्चलन करेचे श्वास्त लई एछे आपने शरीम इंदर पाचन नी क्रिया सतत चालूर हैती हो छे तो आप दी क्रिया करवा म बाग्ते हैं, बाग्तेक टो क कायू है, चलाईन को चला तक चलाई सेसे'll को सब्सक्राइब dismissed . गण निंहीं भाल लाव ईन मेडे़ विचानी मिलत चल cabbage, व्यूटी दू कशनी लाणे कि अपनेए उन्दर फ्युयवलावलाव्य होो पढ़ाव पढ़ावा आपने उँर्जाने श्त्रोत चे ए आपने बहार्थी मिढवो पड़े चे जेती उर्जाना स्त्रोत ने बहार्थी सजीवना शरीर माँ थालान तरान करावा माटे कोई क्रिया थाधी जोईये उर्जा नो स्त्रोत अब मने एक सवाल नो जवाब अपो क्या आपणे मनुष्यो अथवा पषू पक्षियो आपणे उर्जा क्या थी मेढविये जो ूर्जानो स्ट्रोत छे, एसु छे, आपणू आहार, क्ये जरने आपने खराग पन कहिएछी, तो आपने याद राखवा नूझे, शरीर नी अंदर आपने झे उर्जा मेलविये छे, इने आहार, अथमारत खराक कहे छे, अने उर्जानो weeds रूपे, आपने बाहार थी, स सजीवने शरीर नी अंदर जे दाखल करिये छे ए प्रक्रियाने पोशन कहवाए छे एलो आ तमारी थाई गई पोशन नी व्याख्या जे घनी वार एकजामा पुछाई गई छे के उर्जानों स्त्रोज जे छे जे आपने बाहर ती शरी नी अंदर नाखिये छे तेने खराक कह अने जे क्रिया द्वार आपने शरी नी अंदर नाखिये छे ते क्रिया ने पोशन कहवाए छे तो आ व्याख्या खास तमारे याद राख्वानी छे आ बेलाइन नी अंदर ती एक जाईवी क्रिया नी व्याख्या छे अने एक पोशन नी व्याख्या छे आ खास याद सपोज एक नानकड़ु घर बनावु छे एक नानकड़ु वन भी एच के घर बनावु छे एक रूम हॉल किच्छनु तो एना माटे आपने केटलो सामान चोई है अने एनी सामें जो तमारे त्रोण माणनु घर बनावु छे के जे माँ 6-7-8 रूम्स चे 4-6 बाथ रूम्स चे ना बधूज वस्तु बहुँ बदा मोटा प्रमाण माँ छे इटले के तमारू घर मोटू छे तो तमारे जे काच्चा माल नी जरूरी आछे जेमके सिमेंट छे स्टील छे लाकडू छे रेती छे कप्ची छे जे पन वस्तु तमने जोईते हुए बिल्डिंग माटिरियल्स तो जिटली वस्तु मोटी होए एटलो तमारे सामान वधारे जोई है तो एवुझ आपाया शरीर में पन छे के जिमजे में आपया शरीर ना शारीरिक व्रुद तो तमें खाई शको तो केवानू और थेचे के जेमजेम तमा मोटा थाओ अथवादो जेमजेम सजीवनी अंदर शारीरिक व्रुद्धी ठाए तो एमना माटे जेचे ए वधारानी काक्ची सामगरी नी वधारे जरूर याग पड़ा छे तो प्रुत्वी जेचे आपनी त अनों ओपन निर्भर छे आब दा एक एक वाक्यों तमारी सामें इटला माटे रिपीट करू छे के सांजी आमने टेस्ट लेवाना छे अन्ने टेस्ट मां आमा थीच कहीं पण आवी शके छे एटले खुबच ध्यांती वीडियो सामपड़ो न समझ पड़े वेवार रिवा तो केचे के प्रुथवी पर जीवन कार्बन आधारी तरणों वोपन निर्भर छे आम मुट्टा भागना खाद्य पदार थो पर कार्बन आधारी चे आ कार्बन नास्त्रोतों ने जटिल ताने अनुसरी ने विवीड सजीवो आपने खबर चे के सजीव शुष्टी आपन के जहिवीक क्रिया एतले सुद जहिवीक क्रिया पची आपना शर्य आदारी पणिक्रया करवा में टे उर्जा नी ज़रूर.. ई उर्जा आपने ख़ोराक मा थी मेड journée विया चे अने आज अलग-अलग प्रकाने पोशन क्रियाओ धरावे छे तो हवे आपने आगर जोईए उर्जाना आ बाहियस्त्रोत एदले क्या आपनो आहार अथवा जे पण वस्तुची जे आपने उर्जा माटे भारती आपने शरी नियंदर लईये छे ते विवित्रकार ना होई शके छे जो मात्र वनस्पति हो कोई एक कज सजीवना नियंदर मा नहीं आपनो परियावरण आ बध्धाना संकलन थी बने लूँछे एटले आ बध्धात सजीव हो जे मैं किधा तमने के मनुष्य छे पशुपक्षी हो छे वनस्पति छे आ बधिवस्तुव एक बिजा साथे इंटर र जे थी आ अंतिम उर्जानो स्त्रोत एक सवान उर्जास्त्रोत मा परिवारते थाव जोई है औने आ विविद अणू ओनी आणू या गतियो के कारियों माटे तेमाज शरीर ने विविद सजीव शरीर ना रक्षन औने शरीर नी वृत्धी माटे उप्योगी आवशक अवे अपने खोराक खाई अपने खोराक मा यूजूली सू खाता होई अचे तो आरोगे तम्हें सवारे उठो तो तम्हें दूधेथवा चापियों एने सते खाक रोके बिस्किट के वो काई नाश्टो करों पाछी पाछी बपोर जमवाबे सो दारभाट शाक रोटली अने एपो शक्तत्तो जेवा अपड़ा शरीर नी अंदर दाखल थाए तो एनू एक सर्खा अणुवामा विभाजन थाओ जरूरी छे जेती करेना अपड़ा शरीर ना धरेक कोशो ए अणुवामा थी उर्ज्या मेडवी शके अनुवामा जी आपनी सिस्टेम छे जेमके प शरीर नी अंदर रासायनिक्क चरियावन थोड़ोख वधारे प्रमायमा अक्सिजेन मेलवो पड़े छे अने अवे आ आपणों बीजो मुद्धो आवेओ आगर नी स्लाइड मा आपणे पोशन विशे भणी गया के पोशन शू छे तो उर्जाना स्त्रोत ने खोराक रूपे बाहार थी सजीवना शरी नी अंदर अलरस भरे अने पछी जे बाचानी आखी प्रक्रिया चालू ठाई छे तो ए चे बाहार थी आपणे खोराक अंदर दाखल करी अने पोशन कहें छे अने आ आवी आपणी एक नवी अने बीजी जह दिक करिया के जे श्वसन छे तो श्वसन नी याख्या बंद मारे खास अने कोशो नी आवश्शक्ता के जरूरियात ने अनुलक्षिन खाद्यस्त्रोतोनों विघटनमा उप्योग करवानी ख्रिया ने आपने श्वसन कहिए छीए श्वसन फरीथी एक वार्याद राख्वानू छे आपने शरीर नी बाहार थी वातावरान माथी आपने आपने द्वारा ओक्सिजन अंदर लईये छे तो शरीनी बाहार थी ओक्सिजन ग्रहण करी अने कोशो नी आवश्शक्ता के जरूरियात ने अनुलक्षिने आपने जे खाद्यस्त्रोतों आपने शरीर नाख्या छे तो एना विघटनमा उप्योग करवानी जे प्रक्रिया छे एन एक कोशी सजीव औने बहु कोशी सजीव औनी वाद छे आपने सर्वने खबर छे के सजीव औना मुख्य बैप्रकार छे कया कया तो एक कोशी औने बहु कोशी एक कोशी सजीव कोने कहवाई एक कोशी एटले के जे सजीव मात्र एकज कोश्णू बनेलो छे तेने एक कोशी सजीव कहवाई छे अनने बहुँ कोशीव इस छेना शरी नी अंदर अलग अलग कार्यो कर्व मेंटे अलग अलग कोश आवेला छे तो एक कोशीव जो ना उदाहर आमाश रोग आवे आ प्राशननो जवाब तम्हारे मने कमेंट भुकस मा आपपपानो छे एक कोशिय सजीवोना उदाहरन बहुत सरर छे तमें अगल पन भणी गया छो आने तमने आउडेच छे तो तमारे बने जवाब आपतानों छे एक कोशिय सजीवोना उदाहरन बहु कोशिय सजीवोन पने कईश कै आपने मनुष्य पशूओ आबदा बहु कोशिय शजीवो छे कारां के आपनु शरीर बहु बहु बदा मिलियंज एने ट्रिलियंज कोशो नू बनेलू छे तो अहिआ गया चे के एक कोशिय सजीवना किस्सामा समपूर्ण सपाटी परिय परियावरणी साथे संपर्क मा रहे छे अने ते थी ते ओने खाराक ग्रहाण करवा माटे वायू ओने आपले करवा माटे के उत्सर्ग पदार्थ उत्सर्ग पदार्थ इटले नकामा पदार्थ आपना शरीर ने अंद जे नकामा पदार्थ उत्पन न था छे ते तो एना न इकाल माटे कोई विशिष्ट अंगनी जरूर्याथ होती नथी आनुसु कारण छे कारण के एक कोष्टी जे सजीव छे एना शरीर नी संपुर्ण सापाटी परियावरन साथे संपर्क माँ डाइरेक्ट संपर्क माँ रहे छे एडले एलोको खोलाक खोराक पण एज कोष्टी ग्रहन करे भायोने आपले पन त्यां थीच करे औने पोशन मिल विने उच्सरक पदार थो छे एपने एकज कोष्ट माधी भाहर काड़े छे परन्तु जियारे सजीव ना शरीर ना कदमा वधारो थाए औने शारीरिक वधारो थावा थी वधारे शरीर जटिल बने त्यारे जो थाए एमाए आपने आपनू मनुशय ना उदाहार अं लई शक्के के बहु कोश्य सजीव आपने पोते बहु कोश्य सजीव छी ए तो आपना शरीर नी अंदरना बधा जो कोशो जे छे ए आसपास ना परियावरन साथे सिधा संपर्क मा होता ना थी हवे तमे जीव तो आपणे शरी नी अंदर बन केटली बधांगों छे आपने उरदय छे आपणा फेफसा छे जठर छे आदड़ा छे बदी नसो छे केटली बदी वस्तु आपणा शरी नी अंदर छे तो ए परियावरन साथे सिधा संपर्कमा न थे आपणी जे स्कीन छे आपणी त्वचा आप तो आथी बधा कोशो नी जरूर यातनी पूर्टी सामानने प्रसरन द्वारा थती न थी आपणे आगाव जो गया छे ए कि बहु कोशिया सजीवों मा विविते कार्यों करवा माटे बिन्न बिन्न अंग विसिष्टी करण पामे छे एला आनो अर्थ सु था है कि धारों के आपने खबर छे कि अपने श्वास लेवो छे तो आपने सेना द्वारा श्वास लाइए काया अंग द्वारा श्वास लाइए तो के चे के नाग द्वारा आपने पाचनी क्रिया करी तो पाचनी क्रिया एटले शूके पर उर्जानों चे स्त्रोत छे एने बार्थी आपने ओछा तोई पाचे इन्द्रियो चे चें ना पोथपोता ना काम चें आपने खाओ होई तो आज ये आपणों नाके उंकाई शकें के भई आजे मूड्या मानी चक्कस अंगो छे आपणे या चक्कस पेशियो थी आने सजीवना शरीर में तेवना संगर्ट अंती परेच अच्छी आपणे खबर छे आपणे शरीर नूँ कई वंग्षू खार्या करेचे तेमा कोई आश्चर्य न थी कि खाराक अने अक्सिजन नू अंतग रहन पर विशिष्ट प्रकानी पेशियो नूच कार्या छे आना थी मुश्किली उदभवे छे कि खाराक अने अक्सिजन नू अंतग रहन जे चे एश शरीर ना किटला क्चकस अंगो द्वाराश थाए छे आपनी पाचन क्रिया चे आप उज बाचन तंद्र चे एटला जंगो मा एफ और अपने खबर चे तो शू खाली मोडा ने क्या अतडा ने जूर जानी जरूर छे तो के छे के ना जरूरियाद तो आपनी शरीर ने बदाज भागोना छे तो आज जरूरियाद छे एले कि आ वहन नी जरूर पड़े छे टले आपनी त्रीजी जैविक क्रियावी वहन तो वहन शू छे तो के छे के ख़ाराग तेमज अक्सिजन ने एक स्थान थी बिजास्थान सुधी लाई जवा माटे वहन तंद्र नी आवशक्ता होई छे वहन शू छे तो ख़ाराग तेमज अक्सिजन ने एक स्थान थी बिजास्थान सुधी लाई जवा माटे वहन नी आवशक्ता होई छे एले वहन चे तंत्र द्वारा जे अंगो द्वारा वहन थाई छे याखी सिस्टम भेगी मण इने एक वहन तंत्र बनावे छे तो आपण आपण एक व्याख्या याद राखवाने छे वहन हवे अपने नेक्स लाइड जोई है जारे रासाइनेक प्रक्रियाओं माँ आपने खवर शे अपना बोडी नी अंदर सतत क्रिया थती होई छे आपणे जैना बाई पंदा सूता पनी आपणदा समामका पनको में वम्हें एक आर्या करी रहुँछे, आपणा शरी नी अंदानुजे वहन तंत्र छे, एक आर्या करी रहुँछे, आपणा शरी नी अंदानुजे उत्सर जंत तंत्र छे, एपण कार्या करी रहुँछे, केमके प्रक्रियात वंदा सतत चालुच्छे, तो जारे-जारे रासानिक प्रक करिएव मां कार्भन नो स्त्रोत और अक्सिजन इप्यक उर्जा प्रप्ति में थाये छे आवेद में जुओ आपणे धरो के मम्मी चा बनावे छे तो चा मां आपणे सु नाखिए पाणी जोईए दूदु जोईए शाकर जोईए और चा पत्ति छोई तो चा बनीशय के खरा ना, obviously ना बने, तो इए बदू नाखी ने पची चाहने घरम करिये, आपने खबर छे के ए जे चापत्ती छे, के जेने आपणी चाहने चा बनावीच, आटली स्वाधिश्चनने टेस्टी बनावीच, तो इजे चापत्ती ने जे कुचा निकडेचे, आपने खाये जाई ये अब्वेसली नाट एने अंद थी जे चानो रस पाणी उकळी ने जे चानो रस अंदर आवी गयो पच अपने गल्णी थी गाडी ने ये चाना जे कुचा छे एने बार फेक की ताई गयो छे तो ए जे छे एस आपना बड़ी ने अंदर कारिय थाए चे क्या आपने जेपन वस प्रक्रियान अंते एवी निपजो के एवा उत्पा दखो एवी वस्तुव पन बने छे के जिए शरीर ना कोशो माटे बीनुप्योगी होई छे अने घणी वारे हो होई के मात्र बीनुप्योगी ने पने हानिकारक पन होई छे जो एशरीर नी अंदर जमा थती जाए थती जाए थती जाए थती जाए तो आज एणी नकामा उत्सर्ग पदार थो अथवा तो कई शक है के जे नकामी निपजो छे एने शरीर माती बाहर कडवा अती आवश्यक होई छे तो आजे आपणी क्रिया छे एने आपणे सुकाईये छे आपणी एक और जैवी क्रिया आवी जे छे उत्सर्जन उत्सर जने व्यक्ष्याद करी लई है कि ज्यारे ज्यारे पन रासाइनिक प्रक्रियाओ माय कार्बन स्त्रोद ने अक्सिजन उप्योग उट जा प्रप्ति माटे थाई छे त्यारे घणी वार एवी नीपा जोके उत्पादकोपां बने छे शरीर ना कोश्र माटे मात्र बीन उप्योगीज नहीं पन हानी कारकपां होय छे तो आपना शरीर नीऊंगा जी नक्तामा पदार ठोके उत्सर गद्रव्य बन्या एने शरीर माथी बाहार काडवा अती आवशक होय छे एटले आजे बाहार काडवानी क्रिया छे आ क्रिया ने आपने उत्सर जन कहिये छिये तो आपनी एक अगत्यानी जैविक्रिया थाई अत्यासुदी आपने भणया जैविक्रिया होमा एक आपने पोशन विशे भणया एक आपने पाचन विशे भणया श्वशन विशे भणया श्वशन थाई गया पच्छी अव्या वहन तंत्र शरीनी अंदर बदी जे तुँ अक्सिजन नूने बदू खोराक उठ्जानू वहन करवारू छे वहन तंत्र विशे बात करी अने यहां उत्सर जन विशे बना के जो बहु कोशिया साजी वो जो बहु कोशिया साजी वो मा शरीर अंग संरचना मुल्भुत्निया मोनू पालन करे छे तो उत्सर जन उत्सर्ग द्रव्यों तो शरिणा धर्या भाग माथी भ्यवाधुता फिषटर मा heКакा द्रव्यों तुर सवहाध बया है, य्व सकुने में a प्राता से लुप था depressingा Umm आजनू लेक्चर घड़ू काम मा आवियो अशे पोशन श्वसन वहन अने उत्सर्जन आ चार जी आपड़ी बहुत्वनी जैविक क्रिया हो छेन्या विशतमे सरस्रिते बेजिक माहिती तमने मढ़ी गई अशे आप टोपिक्स वन बाई वन हावे आपड़ी नेक्स्ट लेक् किया तोपिक टोपिक चिक टोटील अशेल आपड़ी नेक्ते हैं जैवी ट्रूच है लेक्ट ली ओंर दोटिज आपड़ी यह उड्रड़ी तक टोटोटी यह आपड़ी र 속न्या भाट़ी फारे यह इंट ग्रूच टोटी आजर्ड़ी टूटी इंट व्रीय।